डुअल बैरल हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, डायमंड कट एलॉय व्हील्स यहाँ अपने को मिल रहे हैं और यहाँ से अपनी टायर मोबिलिटी किट चले गई है। बिल्ड क्वालिटी के साथ में जो माइलेज का कॉम्बिनेशन है ना वो अपने को मिल जाता है altroz में। प्रीमियमनेस फील होगी बिल्कुल आपको अंदर आते ही। दोनों जो है ना ऑटोमेटिक फंक्शन के साथ में आते हैं। 21.6 kmpl का माइलेज इसने परफॉर्म करी है। रियर एसी वेंट्स यहाँ मिल जाते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं nitin ghule और सामने आप देख रहे हैं tata altroz का XZ वेरिएंट। अब ये जो है अपनी लाइनअप का सेकंड टॉप वेरिएंट है। प्रीमियम हैचबैक सेगमेंट में आती है अपनी altroz और इसकी जो प्रीमियमनेस है ना यार आपको हर जगह फील होने वाली है। एक तो लुक्स इसमें बड़े ज़बरदस्त मिल जाते हैं, साथ में जो बिल्ड क्वालिटी ऑफर करती है आपको टाटा इस कार में वो यार कोई भी बीट नहीं कर पाता पूरे सेगमेंट में। फाइव स्टार की तगड़ी सेफ्टी मिल जाती है अपने को altroz में, ग्लोबल एनकैप क्रैश टेस्ट की, मतलब तगड़ा एकदम स्ट्रक्चर मिलने वाला है। साथ में जो फीचर्स मिल रहे हैं ना इसमें वन बाय वन मैं आपको बताऊंगा, बड़े ज़बरदस्त मिल जाते हैं। तो चलिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाला है तो आप एंड तक बने रहिए और चैनल में जो फर्स्ट टाइम आए हैं फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। तो स्टार्ट करेंगे प्राइसिंग से, उसके बाद मैं वॉक अराउंड बताऊँगा, वन बाय वन सारी चीज़ें देखते हैं। तो एक्स शोरूम प्राइस की बात करें tata altroz XZ वेरिएंट की, अब ये जो है पेट्रोल वेरिएंट के साथ में तो ये अपने को आठ लाख उनपचास हज़ार में आ जाती है। On Road Price की बात करें तो ये नौ लाख उनसत्तर हज़ार में अपने को ऑन रोड आ जाती है। और ये जो प्राइसिंग है Balaghat सिटी Madhya Pradesh की है और इस वक्त अपन है Sunil automotives Tata showroom Balaghat में। तो इनकी सारी जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, कॉल करके या विजिट करके आप सारी डिटेल्स ले सकते हैं। तो चलिए आप स्टार्ट करते हैं वॉक अराउंड। सबसे पहले फ्रंट प्रोफाइल देखिए, रोड प्रेजेंस भी बहुत बढ़िया अपने को मिल जाता है tata altroz का। 1755 mm की ओवरऑल अपने को विड्थ मिल जाती है। अब सेंटर में अगर देखें तो टाटा का लोगो मिल जाता है। ग्रिल की बात करें तो हनीकॉम्ब स्टाइल में अपने को ग्रिल मिल जाती है। अब देखिए क्रोम की एक लाइन आपको थ्रू आउट मिल जाती है दोनों हेडलैम्प्स को कनेक्ट करती हुई। अब हेडलैम्प्स के अगर सेटअप की बात करें तो यहाँ पे अपने को डुअल बैरल हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स अपने को मिल जाते हैं। यहाँ पे लो बीम के लिए, हाई बीम के लिए रिफ्लेक्टर बेस्ड हेडलैम्प्स मिल जाते हैं। साइड में यहाँ पे देखिए टर्न सिग्नल्स मिल जाते हैं। नीचे साइड अपन आते हैं तो यहाँ पे एलईडी डीआरएल्स और अपने को फॉग लैम्प्स भी मिल जाते हैं। अब नीचे साइड में ये देखिए जो बम्पर का डिज़ाइन है ऐसा कुछ मिल जाता है अपने को। तो ओवरऑल अगर फ्रंट प्रोफाइल से देखें तो ऐसे कुछ लुक्स अपने को मिल जाते हैं tata altroz के। अब साइड प्रोफाइल के साइड में अपन जैसे ही जाते हैं तो यहाँ पे अपने को सेकंड टॉप वेरिएंट में ही एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। अब व्हील्स के अगर सेक्शन की बात करें तो यहाँ पे अपने को one eighty five sixty R sixteen मतलब 16 इंच के यहाँ पे अपने को व्हील्स मिल जाते हैं। डायमंड कट एलॉय व्हील्स यहाँ अपने को मिल रहे हैं। अब देखिए फ्रंट में अपने को डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं और रियर में मिल जाते हैं अपने को ड्रम ब्रेक्स। तो ये इसके ब्रेकिंग का सेटअप है। अब ORVM की अगर बात करें तो यहाँ पे अपने को पियानो ब्लैक में मिल जाते हैं। देखिए क्रोम यहाँ पे भी मिल रहा है, मतलब सेकंड टॉप वेरिएंट में आपको प्रीमियमनेस हर जगह फील कराएगी टाटा। तो ORVM अपने इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल और फोल्डेबल दोनों ऑप्शन यहाँ मिल जाता है। टर्न सिग्नल्स मिल जाते हैं अपने को फेंडर में। अब साइड में देखिए शोल्डर लाइन भी बड़ी ज़बरदस्त अपने को मिल जाती है और बी पिलर पूरा ब्लैकड आउट अपने को मिल जाता है। ग्लास एरिया आप देख सकते हैं बहुत बढ़िया अपने को मिल जाते हैं। अब साइड प्रोफाइल से देखें तो देखिए ऐसे कुछ लुक्स अपने को मिल जाते हैं tata altroz के। अब डायमेंशंस की अगर बात करें तो अंडर फोर मीटर है अपनी altroz. ओवरऑल अगर लेंथ की बात करें तो यहाँ पे उनचालीस सौ नब्बे एम एम की ओवरऑल लेंथ मिल जाती है। विड्थ मैंने आपको बता दिया। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 165 mm का यहाँ पे अपने को ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। डिसेंट ग्राउंड क्लियरेंस भी मिल रहा है अपने को tata altroz में, तो उसका कोई इशू नहीं है। और साथ में व्हील बेस की बात करें तो 2501 mm का यहाँ पे व्हील बेस मिल जाता है। यार इतने व्हील बेस के साथ में अंदर जो स्पेस मिलता है ना वो भी बड़ा ज़बरदस्त मिल जाता है, और वो भी अपन अंदर जाके चेक करने वाले हैं। तो साइड प्रोफाइल से सारी चीज़ें कंप्लीट होती है। नहीं, एक चीज़ रह गई है। अब देखिए यहाँ पे अपने को रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है। ये अपने को सिर्फ ड्राइवर साइड मिलता है, पैसेंजर साइड ये नहीं मिलता है। तो साइड प्रोफाइल से अब सारी चीज़ें कंप्लीट होती है। अब चलते हैं इसके रियर प्रोफाइल के साइड में। तो देखिए रियर प्रोफाइल के साइड में अपन जैसे ही आते हैं तो टॉप साइड में अपने को हाई माउंट स्टॉप लैम्प मिल जाता है। दो विंग्स के डिज़ाइन यहाँ मिल जाते हैं। ये फोकस बिल्कुल हो गया। अब सेंटर में अगर देखें तो rear view camera, rear defogger भी यहाँ अपने को मिल रहा है, और साथ में यहाँ मिल जाता है वोकल फॉर लोकल का स्टिकर। तो क्या बोलते हो भाई, होना चाहिए कि नहीं वोकल फॉर लोकल? तो कमेंट पे ज़रूर बताइएगा। अब सेंटर में अपने को टाटा का लोगो मिल जाता है, altroz की बैजिंग मिल जाती है और उसके बीच में मिल जाता है रियर व्यू कैमरा। दो मिल जाते हैं अपने को रिवर्स पार्किंग सेंसर्स और नीचे मिल जाते हैं रिफ्लेक्टर्स। अब इसके टेल लैम्प्स की अगर बात करें तो यहाँ पे अपने को ब्रेक लैम्प्स मिल जाता है। नीचे साइड अगर देखें तो टर्न सिग्नल्स मिल जाते हैं और यहाँ पे देखिए अपने को मिल जाते हैं इसका रिवर्स पार्किंग लैम्प। अब ये जो है सिंगल साइड मिलता है और एक साइड अपने को डमी किया हुआ है। रियर प्रोफाइल से देखिए तो देखिए ऐसे कुछ लुक्स मिल जाते हैं अपने को tata altroz के एक्जेड वेरियंट के। अब इसके अगर बूट को ओपन करना है तो उसके लिए चाहिए अपने को चाबी, क्योंकि रिक्वेस्ट सेंसर वहाँ अपने को मिल जाता है। तो सबसे पहले अपन देख लेते हैं इसकी चाबी। तो ऐसी कुछ रिमोट की अपने को मिल जाती है यहाँ पे, दोनों के दोनों रिमोट की मिल रही है और पीछे साइड अपने को टाटा का लोगो मिल जाता है। फंक्शंस की बात करें तो lock, unlock, follow me headlamp और बूट अनलॉक करने का ऑप्शन मिल जाता है। लॉक करने पे O R V M fold भी हो रहे हैं, मतलब ऑटो फोल्ड का फीचर भी मिल जाता है और अनलॉक करने में ये अनफोल्ड भी हो रहे हैं। तो चलिए ये फीचर यहाँ मिल जाता है। अब बूट स्पेस की बात करें तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो टाटा के लोगों के नीचे अपने को मिल जाता है रिक्वेस्ट सेंसर। इसको अपन जैसे क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है, ये कैमरा है और पीछे का जो रियर पार्ट है यार ये भी पूरा पियानो ब्लैक में अपने को मिल रहा है। अब देखिए बूट स्पेस में अपने को पार्सल ट्रे भी मिल जाता है। तो सेकंड टॉप वेरिएंट है यार, ये तो फीचर्स मिलने ही थे। अब बूट स्पेस की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 345 लीटर का यहाँ पे अपने को बूट स्पेस मिल जाता है। तो बूट स्पेस भी काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। इस साइड अपने को एक हुक मिल जाता है और एक इस साइड और बूट लाइट भी यहाँ मिल जाती है। और ये जो अपने हुक्स है ना थ्री के जी के लोड कैरिंग कैपेसिटी के साथ में। नीचे साइड अगर देखें इसके तो अपने को स्पेयर व्हील मिल जाता है और ये जो है 14 इंच का नॉर्मल स्टील रिम मिल जाता है। और यहाँ से अपनी टायर मोबिलिटी किट चले गई है। तो भाई अफसोस तो होगा क्योंकि बहुत बढ़िया एक जो फीचर है यहाँ से गायब कर दिया टाटा ने। आपको क्या लगता है इसको रखना चाहिए था कि नहीं, कमेंट में बताइएगा। ऊपर देखिए अपने को क्लैडिंग मिल जाती है और यहाँ से इसको कर देते हैं बंद। तो रियर प्रोफाइल हो गया अपना। अब साइड प्रोफाइल के साइड में अपन जैसे ही जाते हैं तो यहाँ पे अपने को फ्यूल फिलर कैप मिल जाता है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो 37 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है। माइलेज की बात करें तो इसमें 19 से 20 के एम का माइलेज भी मिल जाता है। यकीन नहीं हो रहा है भाई, बी एस सिक्स पॉइंट टू के अपग्रेड्स के बाद में आपको यकीन करना पड़ेगा, इतनी हैवी स्ट्रक्चर के साथ में माइलेज का जो कॉम्बिनेशन है, मतलब बिल्ड क्वालिटी के साथ में जो माइलेज का कॉम्बिनेशन है ना, वो अपने को मिल जाता है altroz में। अब वो मैं आपको एम आई डी पे दिखाऊंगा, क्यों बोल रहा हूँ ऐसे नहीं है कि आप कमेंट करने लग जाए, एम आई डी में मैं आपको दिखाता हूँ। तो एक्सटीरियर में सारी चीज़ें हो गई, अब चलते हैं इंटीरियर में और देखते हैं वहाँ पे अपने को क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं। तो डोर पैनल को ओपन कर लेते हैं, 90 डिग्री में डोर्स ओपन हो जाते हैं। अल्फा प्लेटफॉर्म में बेस्ड है, सभी भाई लोग को पता है, कोई बात नहीं, मैंने एक और बार बता दिया। अब देखिए डोर पैनल अपने को डुअल टोन मिल जाता है, यहाँ पे ये सॉफ्ट टच दिया हुआ है, चारों पावर विंडो के बटन मिल जाते हैं, वन टच डाउन फंक्शन अपने को ड्राइवर साइड मिल जाता है, ओ आर वी एम को एडजस्ट और फोल्ड करने के लिए बटन मिल जाता है, नीचे बॉटल होल्डर और यहाँ पे डेडिकेटेड अम्ब्रेला होल्डर भी मिल जाता है। अब देखिए स्पीकर का ग्रिल यहाँ अपने को दिख रहा है, स्पीकर्स इसमें अपने को टोटल चार मिल जाते हैं और दो मिल जाते हैं ट्विटर्स। तो ये इसके साउंड का सेटअप है, हरमन का सेटअप है भाई। अंदर स्क्रीन भी मैं दिखाता हूँ, बने रहिए वीडियो में, अंदर का माहौल एक बार देखिए, बड़ा प्रीमियम अपने को मिल जाता है। अब सीट्स की बात करें तो यहाँ पे हाइट एडजस्टमेंट का भी ऑप्शन अपने को मिल जाता है। अब ये जो है ना फैब्रिक अपहोल्स्ट्री मिलती है, ये सीट कवर्स ऊपर से इंस्टॉल है। अब देखिए हेडरेस्ट भी अपने को एडजस्टेबल मिल जाते हैं। सीट का कुशन और कंफर्ट अंदर जाके अपन बात करते हैं। तो अंदर चलते हैं और देखते हैं कितने फीचर्स मिल जाते हैं अपने को altroz के सेकंड टॉप वेरिएंट में। तो सीट को मैं कर लेता हूँ थोड़ा पीछे और एक बार डैशबोर्ड के जो लुक्स हैं वो देखिए आप, प्रीमियमनेस फील होगी बिल्कुल आपको अंदर आते ही tata altroz के। तो वन बाय वन सारी चीज़ें देखते हैं। जो नए भाई लोग जुड़े हैं ना, फटाफट से सब्सक्राइब कर लो और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। यार सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है आपके लिए, तो फटाफट से सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दो। अब स्टीयरिंग व्हील से स्टार्ट करते हैं तो डी कट शेप में स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है, सेंटर में टाटा का लोगो मिल जाता है, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स भी यहाँ अपने को मिल जाते हैं। अब लेफ्ट साइड में मल्टीमीडिया के कंट्रोल्स और टेलीफोनिक के, और राइट साइड में अपने को क्रूज कंट्रोल मिल जाता है। एडजस्टमेंट की बात करें तो टिल्ट मिल जाता है, टेलीस्कोपिक ऑप्शन यहाँ अपने को नहीं मिलता है। लेफ्ट साइड में वाइपर के कंट्रोल्स हैं और राइट साइड में अपने को हेडलैम्प्स के कंट्रोल मिल जाते हैं। दोनों जो है ना ऑटोमेटिक फंक्शन के साथ में आते हैं। अब देखिए यहाँ पे ये दिख रहा है ऑटोमेटिक, और इस साइड अगर देखिए तो ये देखिए ऑटोमेटिक। तो यार बड़े ज़बरदस्त फीचर्स है जो मैं बोल रहा था ना, अब आप देखिए वन बाय वन। अब यहाँ पे सारी चीज़ें हो गई है। अब क्लस्टर की बात कर लेते हैं। इस साइड अपने को स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाता है, फॉग लैम्प्स का बटन मिल जाता है, यहाँ पे नीचे मिल जाता है लॉक करने के लिए डोर्स, और यहाँ पे अपने को आइडियल स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाता है। नीचे साइड भी देख ही लेते हैं, एम्बियंट लाइटिंग यहाँ दिख रही है आपको, ये दोनों साइड मिल जाती है अपने को। और यहाँ पे देखिए साइड में अपने को मिल जाता है ब्लू कलर में, बड़ा मस्त लग रहा है यार। अब नीचे अपने को तीन पेडल्स मिल जाते हैं और यहाँ पे एक डेड पेडल भी मिल जाता है। अब क्लस्टर को ऑन कर देते हैं अपन, इसको अपन प्रेस कर देते हैं।
तो ऐसा कुछ वेलकम करता है instrument cluster. Digital plus analogue मिल रहा है और ये मेरा फेवरेट है। अब आप भी बताइएगा कि आपको ये अच्छा लगता है कि अब नए ज़माने का टोटल डिजिटल वाला। लेफ्ट साइड में टैकोमीटर मिल जाता है, सेंटर में एमआईडी और राइट साइड में अपने को स्पीडोमीटर मिल जाता है। अब इस एमआईडी में क्या क्या मिल जाता है अपने को, ऊपर अपने को क्लॉक दिख रही है, यहाँ पे फ्यूल गेज मिल जाता है, ये रेंज दिखा रहा है और यहाँ पे अपने को इंस्टेंट फ्यूल इकोनॉमी मिल जाती है। और यहाँ पे देखिए टेम्परेचर गेज भी दिख रहा है अपने को। अब मोड की बटन को मैं जैसे ही प्रेस करता हूँ तो टेम्परेचर दिखा रहा है, एवरेज दिखा रहा है ट्रिप ए में। तो एवरेज देखिए जूम करके मैं दिखाता हूँ भाई लोगों को अपने, 21.6 के एम पी एल का माइलेज इसने परफॉर्म करी है। मतलब ए आर आई क्लेम्ड जो माइलेज है ना भाई, उससे ज़्यादा ही माइलेज आप इससे निकाल सकते हो। तो है ना ज़बरदस्त माइलेज। अब ट्रिप ए हो गया, ट्रिप बी हो गया, तो इतने कुछ फीचर्स यहाँ मिल जाते हैं। अब सेंटर कंसोल की बात करें, डैशबोर्ड की बात करें तो देखिए यार यहाँ पे ये ग्लॉसी फिनिश मिल रहा है, डुअल टोन में अपने को डैशबोर्ड मिल जाता है, देखने में बहुत बढ़िया ये लग रहा है, लुक्स बहुत बढ़िया आ रहे हैं यार। अब देखिए फ्लोटिंग स्टाइल में अपने को यहाँ पे सेवन इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है और ये जो है हरमन पावर्ड है। अब इसमें अपने को एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले की कनेक्टिविटी मिल जाती है। रिस्पॉन्स की बात करें तो यार बढ़िया रिस्पॉन्स है, और क्या चाहिए आपको। और जो साउंड आउटपुट इसमें मिलता है ना वो बहुत प्रीमियम मिलता है, दूसरी कंपनीज में ऐसे साउंड आउटपुट आपको नहीं मिलेंगे। नीचे साइड अपन आते हैं तो एसी वेंट्स मिल जाते हैं, हैजार्ड का बटन, altroz की बैजिंग मिल जाती है और नीचे चमचमाता हुआ अपने को एम्बिएंट लाइटिंग मिल जाती है। उसके नीचे अपने को ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है। यहाँ पे अगर देखें तो अपने को 12 वोल्ट का पावर सॉकेट और यहाँ पे अपने को यूएसबी कनेक्टिविटी और एक टाइप सी का चार्जिंग सॉकेट। यहाँ पे अपने को मिल जाता है थोड़ा स्पेस, फोन वगैरह अपन रख सकते हैं और यहाँ पे भी अपने को मिल जाता है एम्बिएंट लाइटिंग। फाइव स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स मिल जाता है। रिवर्स कैमरे की क्वालिटी की बात करें तो ये देखिए ऐसी कुछ क्वालिटी अपने को यहाँ मिल जाती है और ये जो है ना एडेप्टिव गाइडलाइन के साथ में भी आ जाता है, तो इसको अपन कर देते हैं न्यूट्रल। यहाँ पे इको और सिटी मोड का बटन मिल जाता है, कप होल्डर्स मिल जाते हैं यहाँ पे और डेडिकेटेड आर्म रेस्ट मिल जाता है, वो भी सॉफ्ट टच के साथ में, और इसको अपन स्लाइड भी कर सकते हैं। और अंदर देखें तो इतना कुछ स्पेस मिल जाता है। अब ग्लव बॉक्स की अगर बात करें तो यहाँ पे इतना कुछ स्पेस मिल जाता है, बहुत ही डीप है, देख रहे हैं आप, वहाँ तक मिल जाता है और डेडिकेटेड लाइट भी और ऑर्गेनाइजर भी यहाँ अपने को मिल जाता है। और ऊपर साइड अगर देखें तो यहाँ पे टिकट होल्डर मिल जाता है, सेंटर में आईआरवीएम मिल जाता है जो डे एंड नाइट अपन मैनुअली एडजस्ट कर सकते हैं, कैबिन लाइट जो कि एलईडी है, और यहाँ पे थोड़ा स्पेस मिल जाता है, माइक मिल जाता है और इस साइड अगर देखें तो वैनिटी मिरर भी मिल जाता है। तो फीचर्स अपन ने सारे देख लिए फ्रंट के। अब सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो यहाँ पे अपने को दो एयरबैग्स मिल जाते हैं फ्रंट में, साथ में एबीएस मिल जाता है, ईबीडी मिल जाता है और कॉर्नर स्टेबिलिटी कंट्रोल भी यहाँ मिल जाता है और फाइव स्टार की तगड़ी सेफ्टी भी मिल जाती है, तो वो तो आप भूल ही नहीं सकते। अब फीचर्स सारे हो गए, अब बात कर लेते हैं सीट के कंफर्ट की। तो देखिए अंडर थाई सपोर्ट काफ़ी बढ़िया मुझे मिल रहा है और हाइट भी अपन इसकी एडजस्ट कर सकते हैं मैनुअली। तो सीट का कंफर्ट फ्रंट का बहुत ज़बरदस्त मिलने वाला है, विड्थ भी बहुत बढ़िया यहाँ अपने को मिल जाती है फ्रंट सीट्स की। तो अब चलते हैं रियर सीट में और देखते हैं वहाँ पे क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं और कितना स्पेस मिल जाता है। तो सीट को अपन कर लेते हैं एडजस्ट, तो ये हो गई अपने हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट और इसको कर देते हैं अपन बंद। तो हो गई ना सारी चीज़ें, बिल्कुल। तो अब चलते हैं रियर सीट में। डोर पैनल की बात करें तो देखिए यहाँ पे भी अपने को सॉफ्ट टच मिल जाता है, पावर विंडो का बटन मिल जाता है और नीचे बॉटल होल्डर और स्पीकर का ग्रिल मिल जाता है। सीट्स की बात करें तो देखिए यहाँ पे डेडिकेटेड अपने को आर्मरेस्ट भी मिल जाता है और हेडरेस्ट अपने को एडजस्टेबल मिल जाते हैं। अब अंदर अपन स्पेस चेक कर लेते हैं। तो ये अपन आ गए हैं अभी रियर सीट में। तो लेग रूम देखिए कितना बढ़िया मुझे मिल रहा है। मेरी जो हाइट है फाइव नाइन है और मेरे हाइट के अकॉर्डिंग ये जो सीट है ना वो एडजस्ट है। अब अंडर थाई सपोर्ट की बात करें तो यार वो भी काफ़ी बढ़िया मुझे मिल रहा है, तो उसका भी कोई इशू नहीं है, मतलब कंफर्ट एकदम ज़बरदस्त मिलने वाला है। अब सीट्स की बात करें तो तीन पैसेंजर यहाँ इजीली बैठ के ट्रैवल कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। नीचे अपने को हम्प जो है ना वो एकदम माइनर सा मिल जाता है, तो उसका भी कोई इशू नहीं है। रियर एसी वेंट्स यहाँ मिल जाते हैं और एक टाइप ए का फास्ट चार्जिंग सॉकेट भी यहाँ मिल जाता है। अब ऊपर साइड अगर देखें तो यहाँ पे एक हुक दिख रहा है और एक इस साइड, मतलब दो हुक्स मिल जाते हैं और कैबिन लाइट अपने को एक सिंगल ही मिलती है। अब रियर सीट की सारी चीज़ें अपन ने देख ली है। कंफर्ट तो यार बहुत बढ़िया मिल जाता है, उसका कोई इशू नहीं है। रियर सीट से फ्रंट डैशबोर्ड कुछ ऐसा मिल जाता है अपने को tata altroz के XZ वेरिएंट का। तो देख रहे हैं एम्बियंट लाइटिंग कैसी चमक रही है, एकदम डिम फॉर्म में है। तो चलिए अब चलते हैं इसके इंजन बे की तरफ और देखते हैं वहाँ पे अपने को क्या क्या चीज़ें मिलती है और बाकी बातें अपन वहाँ पे करते हैं। तो रियर सीट की सारी चीज़ें हो गई बिल्कुल। पर हाँ ये देखिए इसको पुल करके अपन ऊपर नीचे भी कर सकते हैं, तो ये भी एक रह गया था। तो अब चलते हैं इंजन बे की तरफ। इसको ओपन करने के लिए तो देखिए इसको अपन जैसे पुल करेंगे तो इंजन बे ओपन हो जाएगा। तो ये है tata altroz का 1.2 लीटर का three cylinder petrol engine. Power की बात करें तो इसमें लगभग अपने को छियासी बी एच पी का पावर मिल जाता है, साथ में 113 एन एम का टॉर्क। पावर और परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया है और जो न्यू अपग्रेड्स आए उसके बाद में यहाँ पे अपने को रिफाइनमेंट भी बहुत ज़बरदस्त मिल जाता है। साथ में ऊपर अपने को एक्स्ट्रा इंसुलेशन मिल जाता है एनवीएच लेवल कंट्रोल करने के लिए। A B S E B D की यहाँ पे अपने को यूनिट मिल जाती है। तो ये था अपने पास tata altroz का second top variant XZ। Features देखे आपने कितने बढ़िया इसमें मिल जाते हैं और साथ में यहाँ पे अपने को जो तगड़ी बिल्ड क्वालिटी मिल रही है वो तो बिल्कुल अनबीटेबल है tata altroz की। तो मुझे लगता है सारे जो डाउट्स थे आपके क्लियर हो गए होंगे। अब कुछ रह गया होगा तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, उसका जो आंसर है मैं जल्दी से जल्दी देने की कोशिश करूँगा। तो इसकी प्राइसिंग मैं आपको एक और बार बता देता हूँ। सेकंड टॉप वेरिएंट है अपने लाइनअप का, XZ वेरिएंट है ये tata altroz का पेट्रोल इंजन के साथ में। एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो ये आठ लाख उनपचास हज़ार में आ जाता है। ऑन रोड प्राइस की बात करें तो ये नौ लाख उनसत्तर हज़ार में ऑन रोड आ जाती है और ये जो प्राइसिंग है Balaghat सिटी Madhya Pradesh की है। तो चलिए वीडियो में रखते हैं इतना ही। कैसी लगी ये कार प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो, कार अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। Thank you so much. जय हिंद।